हेलो दोस्तों, मैं rupashree और हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे माल पहाड़िया जनजाति के बारे में। माल पहाड़ी जनजाति जो है वो झारखंड की आठ आदिम जनजातियों में से एक है। ये जो जनजाति है माल पहाड़िया, ये पहाड़ी जनजाति की जो दो प्रमुख शाखा है उनमें से एक है। इनकी प्रजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति है और इनके द्वारा जो भाषा बोली जाती है उस भाषा को मालतो भाषा कहा जाता है। मालतो द्रविड़ परिवार की भाषा मानी जाती है और यह जनजाति मुख्य रूप से झारखंड राज्य के दुमका, गोड्डा, देवघर, पाकुड़ और जामताड़ा जिले में पाई जाती है। इसीलिए इनको संथाल परगना प्रमंडल का मूल निवासी कहा जाता है। माल पहाड़िया जनजाति के लोगों के जीविका का जो मुख्य साधन है वो है शिकार, खाद्य संग्रह और झूम कृषि। इनके जीविकोपार्जन का मुख्य साधन है स्थानीय कृषि। स्थानीय कृषि को ये अपने भाषा में कुरवा खेती कहते हैं। इनमें गोत्र व्यवस्था नहीं पाई जाती है, लेकिन डेहरी, गृही, मांझी, लाया और पुजार के रूप में इनका पारिवारिक विभाजन होता है। माल पहाड़िया जनजाति में विवाह के लिए माता और पिता दोनों पक्ष से तीन पीढ़ी रिश्तों को वर्जित माना जाता है। इनके समाज में जब बेटा बड़ा हो जाता है तो पिता के द्वारा एक अगुआ की नियुक्ति की जाती है उसके विवाह के लिए। इनमें भी वधू मूल्य का प्रचलन है। वधू मूल्य के रूप में पौन टाका या बिंदी देना पड़ता है। इनमें वधू मूल्य के रूप में सुअर देने की प्रथा जो है प्रचलित है। इनके समाज में पालक तथा विधवा विवाह का भी प्रचलन है। पालक मतलब किसी को गोद लेना, पालना पोसना, और विधवा विवाह के बारे में तो सबको पहले से ही पता है। इनके परिवार में माता पिता और अविवाहित बच्चे शामिल होते हैं, लेकिन कभी-कभी विवाहित बच्चे भी माता पिता के साथ रहते हैं। झारखंड का जो दुमका जिला है वहाँ के जो माल पहाड़िया जनजाति लोग हैं, माता पिता से अलग रहने वाले परिवार अधिकांश देखे जाते हैं। माल पहाड़िया समाज में विवाह के अनेक प्रकार प्रचलित है, जैसे कन्या मूल विवाह, प्रेम विवाह, गोलड विवाह, सेवा विवाह तथा दत्तक विवाह। इनके मध्य कन्या मूल विवाह का सबसे अधिक प्रचलन है। कन्या मूल विवाह में कन्या से विवाह करने के लिए वर को कुछ मूल्य चुकाना होता है, कुछ धनराशि देना पड़ता है। इस प्रकार का जो विवाह है वो माल पहाड़िया जनजाति में सबसे अधिक प्रचलित है। इस जनजाति के लोग मृत्यु के बाद का जीवन में भी आस्था रखते हैं, विश्वास रखते हैं, जिसके कारण ये सभी अवसरों में कोई भी पूजा हो, पर्व त्योहार हो, अपने पूर्वजों को याद करते हैं और उनकी पूजा करते हैं।
इनके सर्वोच्च देवता है धरती ग्रामीण गोसाई, जो कि किसी वृक्ष के नीचे पत्थर में विराजमान होते हैं। इनकी सबसे महत्वपूर्ण पूजा माधी पूजा है, जो सबके साथ मिलजुल कर मनाया जाता है। और इनका जो पुजारी है उनको डेहरी या फिर नाडो कहा जाता है। वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया गया था कि ये जनजाति के लोग जो है अपने जीविकोपार्जन के लिए कुरवा खेती करते हैं। तो कुरवा खेती करते समय ज्येष्ठ के महीने में बीची एरई पूजा करते हैं और उस समय खेतों में बीज बोया जाता है। और एक पूजा है जो इनके द्वारा किए जाते हैं, वो है गांगी पूजा, जो कि भादो महीना में किया जाता है। इस जनजाति के मृत्यु संस्कार में शवों को दफनाया जाता है और इस दिन के बाद श्राद्ध कर्म किया जाता है, जिसे कमान कहा जाता है। इस दिन भोज का भी आयोजन किया जाता है। तो माल पहाड़िया जनजाति के बारे में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दे और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख ले। Thank you.